गाउं का बिजनस शेहरों में बचा रहा है धूंग वैसे भी गाउं में मैन पाउर शेहरों की अपेक्षा सस्ता मिल सकता है। गाउं में ऑईल मिल लगाने के लिए 200-200 स्क्वेर फीट की जगा की जगा की जगा की जगा है। यदि ये जगा आपके पास है तो लागत और भी कम हो जाएगी। स्मॉल सकेल के अलावा मीडियम और लार्ड स्केल के ओयल मिल के लिए इस से ज़ादा जगा की ज़रूरत पढ़ सकती है। मीडियम और लार्ड स्केल के ओयल मिल के लिए कच्चा माल और तयार माल को स्टोर करने के लिए अलगलग जगा चाहिए। इसके अलावा ओयल मिल में कई मशीनों को लगाने के लिए भी जगा की जगा की ज़रूरत होगी एक स्पेलर फिल्टर की अपेक्षा बड़े प्लांट में लगने वाली आटोमेटिक मशीनों के लिए भी अधिक जगा की जगा की जगा की ज़रूरत होगी शेहरों और गाउं के ओयल मिल में क्या होता है अंतर बदलते जमाने के साथ शेहरों में जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है वैसे वैसे प्रतेग चीज़ की डिमांड भी बढ़ रही है इसमें खाने वाला सरसों, मुंफली, सोयाबीन का तेल भी शामिल है इसकी डिमांड को देखते हुए शेहरों में भी ओयल मिल का बिसनस लाबकारी साबित हो रहा है गाउं और शेहरों के ओयल मिल में फरके है कि गाउं में जहां चोटा प्लांट लगाया जाता है वहीं शेहरों में मीडियम और बड़ा प्लांट लगाया जाता है क्योंकि यहां का बिजनस एरिया बड़ा होता है डिमांड अधिक होती है इससे अच्छा मुनाफ़ा मिलता है लेकिन इसमें लागत भी अधिक लगानी पड़ती है ओयल मिल्क को लगाने से पहले यह सूचना होगा कि आप किस तरह के तेल का बिजनस करना चाहते है जैसे सरसों के तेल का बिजनस, सोयाबीन के तेल का मुटफली के तेल का बिजनस या जयतून के तेल का बिजनस आप एक तरह के तेल का बिजनस करना चाहते है या सभी तरह के तेलों का बिजनस करना चाहते है इसका कारण ये है कि ओयल मिल के स्मॉल और मीडियम लेवल बिजनस करने के लिए अलगलग चीजों से तेल निकालने के लिए आपको अलगलग तरह की मशीनों का इस्तेमाल करना होता है जबकि हाई लेवल के बिजनस के लिए आटोमेटिक प्लांट खरीवने से आपको सभी प्रकार के तेल निकालने की सुविधा मिल जाती है किस लेवल का बिजनस करना चाहेंगे आप? उत्पादन के नजरिये से तीन तरह का ओयल मिल उद्द्योग होता है इसमें पहरे तरह के उद्द्योग को स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कहते हैं इसमें जो बिजनसमें 5-10 मिट्रिक टन तेल रोजाना उत्पादन करना चाहते हैं वो इस तरह का बिजनस स्टार्ट करते हैं इसके बाद इससे थोड़ा बड़ा बिजनस जो करना चाते हैं उनके लिए मेडियम स्केल इंडस्ट्री इस तरह की इंडस्ट्री में बिजनस्मेन 10 से 50 मिट्रिक तन तेल का उत्पादन रोजाना करना चाता है इसके बाद लार्ज स्केल इंडस्ट्री आती है इसमें रोजाना पचास मिट्रिक टन से अधिक तेल का उत्पादन किया जा सकता है आपको तीन श्ट्रेणियों में से एक को चुनना है इस तरह के बिजनस की लागत और अन्य व्यवय को देखते हुए आप अपने बज़ट के हिसाब से चुन सकते हैं साथी राजी के उद्योग भी भाग में अपनी फौर्म का नाम द़र्च कराएं यदि आप चाहते हैं तो आपकी मिलक के नाम को दूसरा को इस्तेमाल ना करें तो आपको registration of company ROC में अपनी firm का नाम register कराना होगा। इसके अलावा आपको स्थानी नगरपालिका और नगर निगम में भी food license बनवाना होगा। सारी कानूनी कारेवाई पूर्ण करने का लाब ये होगा कि आपको business करते समय किसी तरह की सरकारी टेंशन की अवशकता नहीं पड़ेगी। कौन-कौन सी मशीनों की होगी जरूरत आपको मिल के लिए कौन-कौन सी मशीने चाहिए ये भी आपको बताते हैं। साधारन तोर पर दो मशीने आती हैं जिने एक्सपेलर और फिल्टर कहा जाता है। लेकिन बड़े उद्योग के लिए इसके लावा कई अन्य मशीनों की भी जरूरत होती है। आपको screw, expeller, cooker, end filter press, plunger, pump और filter cloth के साथ, oil को स्टोर करने वाले storage tank, वजन करने वाली electronic machine, seal करने के लिए sealing machine, box stamping machineों को खरीदना होगा। यदि आप automatic machine खरीते हैं तो आपको सभी तरह की सुईदा एक साथ मिल सकती है। आप सेमी आटोमेटिक का भी इस्तेमाल अपनी ओयल मिल में कर सकते हैं। इन मशीनों को चलाने के लिए आपको 15 किलो वाट से 20 होट्स पावर की मोटर की ज़रूरत होती है। कई चड़नों की प्रोसेस के बाद निकलता है शुद तेल। किस तरह से करें तेल की सप्लाई? ओयल मिल से तेल का प्रोडक्शन शुरू होने के बाद इसकी सप्लाई की विवस्ता करनी होगी। ओयल मिल के पास नजदीकी थोक मारकेट या रिटेयर शॉप को टार्गेट करके अपना प्रोडक्शन बेचना शुरू करना होगा। होलसेल शॉप में तेल बेशने के लिए आपको कड़ी मेहनत करने होगी और उसके लिए आपको मार्केटिंग टीम भी रखने होगी ओयल मिल में कितनी लागत की होती है? जरूरत अब आईए विचार करते हैं ओयल मिल में लगने वाली लागत की वैसे स्मॉल स्केल बिजनस इंडस्ट्री में दो से तीन लाग रुपे की लागत आती है इसके अलावा मैन पॉवर अलग से रखना होगा इसके बाद मीडियम स्केल वाले ओयल मिल में खर्चे आपके ऊपर निर्भर करते हैं इसके लिए थोड़ी जगा मशीने आधी पर अधिक खर्चा होता है रो मेटीरियल भी अधिक स्टोर करना होता है इस medium scale के business में से 7 से 10 लाग रुपे की लागत आईगी यहाँ पर एक बात यह है कि small scale पर business शुरू करने के लिए आपको कुछ जादा workers की अवशक्ता हो सकती है लेकिन जैसे जैसे आप automatic plant की और बढ़ते हैं वैसे वैसे आपको कम से कम workers की जरूरत होगी automatic plant यदि आप 24 घंटे चलाते हैं तो आपको 3 शिफ्टों में काम करने वाले 2-2 trained व्यक्तियों की जरूरत होती है जब आप कोई बड़ा कार शुरू करते हैं तो उसमें अधिक से अधिक काम करने वालों की अवशक्ता भी होती है एसे में एक समस्य ये होती है कि कैसे काम करने वाले करमचारी को ठीक से समय पर काम करवाए कैसे उनकी जम्यदारियां बाटे, कैसे उनगे पर अपनी नज़र रखें ऐसे में आप के लिए बेह बखर उपाय है कि कैसे अपने स्टाफ को मैनज करें अभी डाउनलोड करें O.K. स्टाफ और पाएं अपनी समस्या का समधार O.K. स्टाफ एप का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगा साथी O.K. स्टाफ एप कैसे इस्तेमाल करते हैं इसका लिंक भी आपकी सहुर्यत के लिया गया है O.K. स्टाफ एप को डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है O.K. क्रेडिट आपके लिए लाया है O.K. स्टाफ एक ऐसा एप जिसके जरिया आप मैनेज कर सकते हैं अपने स्टाफ की सैलरी, अटेंडेंस बहुती आसानी से O.K. स्टाफ का आपकी सारी लोकल भाशाओं में उपलब्ध है जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, तमिल, तैलोगो, आदी ये एप एक लाग से जादा लोगों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला और पूर्णतार भारत में निर्मित आप है अधिक जानकारी के लिए देखें और डाउनलोड करें इसे गूगल पे स्टोर से आपके बिजनस का सच्चा साथी